नमस्कार मेंबर्स, आप सबका स्वागत है मेंबर्स ओनली Weekly Video के अंदर। दोस्तों, इस बार मैं संडे को अवेलेबल नहीं रह पाऊँगा, तो इसलिए मैं आ, मेरे पास टाइम था आज, तो मैं Weekly Video डाल रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो I hope ये Weekly Video आप लोगों को वैसे ही हेल्प करती रहेगी जैसे हमारी पुरानी वीकली वीडियोस आप लोगों को हेल्प करती चली आ रही हैं। देखिए दोस्तों, हमारा जो पिछला वीक था वो ख़त्म हुआ था आपका यहाँ पर। तो यहाँ पर जब ख़त्म हुआ था तो हम लोगों ने आपको पूरा वीक पिछले वीक के अंदर एक ही चीज़ बताई थी। क्या बताई थी, समझिए, ध्यान से समझिएगा जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक तो मैंने आपको एक रेंज बताई थी कि यहाँ पर गलती से भी हमारा मार्केट अगर हमको इस रेंज के आसपास मिल जाए, ठीक है, ध्यान से समझना, एक मिनट रुकिएगा, मैं आपको प्रॉपर रेंज बना के दिखा देता हूँ। एक मिनट रुकिएगा, जो हमारी बातें हुई थी हम उसको रिपीट करेंगे ताकि हमको यहाँ पर आसानी हो समझने में कि हम क्या बातें कर रहे हैं। एक मिनट रुकिएगा दोस्तों। ओके, तो यहाँ पर हमारी जो पिछले हफ्ते बात हुई थी वो यही बात हुई थी कि अब हमें शॉर्ट साइड का व्यू लेकर नहीं चलना है। पिछले हफ्ते संडे को जब ये कैंडल बनी थी, स्टिल उसके बावजूद भी मेरा यही व्यू था कि शॉर्ट साइड का व्यू लेके बिल्कुल भी नहीं चलना है, शॉर्ट साइड की पोजीशंस को कैरी फॉरवर्ड नहीं करना है, ठीक है। तो ये सबसे पहले हमने आपको समझाया था, और अगर आपने इन चीज़ों को फॉलो किया होगा तो आप देख सकते हो कि जो भी डिप आपको मंडे को मिला वहाँ से आपको 300-400 पॉइंट की रैली आपको मिल चुकी है, ठीक है। अब ये रेसिस्टेंस सबको पता है, दुनिया को पता है, आपको ही पता है, ये डिस्कस भी हुआ था क्योंकि पिछले हफ्ते में जो ये लाइन आपको 22,115 पे दिख रही है, ये लाइन पिछले हफ्ते में 21,835 पे खींची हुई थी, और इस लाइन को हटा के मैंने साफ-साफ बोला था पिछले वीक की वीडियो में जाकर जरूर चेक करना, मैंने कहा था अब इस लाइन का कोई मतलब नहीं रह गया, इस लाइन को अब हम यहाँ शिफ्ट कर देंगे और ये अब रेसिस्टेंस हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हो कि हमने डिस्कस करा था कि ये रेसिस्टेंस है। तो यहाँ पे साफ-साफ मंडे को जिन्होंने बाय किया होगा वो डेफिनेटली दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ पॉइंट तो आराम से उसको मिल गए होंगे इस हफ्ते में। कहानी ख़त्म, रेसिस्टेंस के आसपास जाके आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी ही करनी पड़ती है। बहुत बड़ी रैली तभी आएगी जब हम यहाँ पर इस रेसिस्टेंस को तोड़ के ऊपर क्लोज करेंगे। तो यहाँ पर सिंपल सी कहानी थी, मंडे को बाय करो और बाय ऑन डिप करो और मार्केट में 300-400 पॉइंट कमाओ और निकल जाओ। क्योंकि अब ये जो कंसोलिडेशन, इस कंसोलिडेशन को क्या बोलते हैं समझा रखा है मैंने आप लोगों को। इस कंसोलिडेशन को हम बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन। कॉन्ट्रैक्शन तो कॉन्ट्रैक्शन ख़त्म अभी नहीं होगा, कैसे होगा लास्ट वीक के वीडियो में समझा रखा है, जाके ज़रूर चेक करना। तो यहाँ पर क्लियर है कि यहाँ पे रेसिस्टेंस के आसपास आपको आ, मतलब प्रॉफिट बुकिंग करनी है। अगर आपने प्रॉफिट बुकिंग कल कर ली थी तो आज की जो फॉल है उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक ई एम ए लगा लेता हूँ जो कि मेरे को ज़रूरत है आप लोगों को समझाने के लिए। 10 दिन का moving average which is compulsory. अब हम आगे की बात करेंगे अगले हफ्ते की। तो इस हफ्ते का जो व्यू है वो हमारा बिल्कुल ठीक गया है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पिछले हफ्ते मैंने आपको एक रेंज बताई थी कि यहाँ पर 21,000 से लेके 21,200 की जो रेंज है ना, ये एक बहुत ज़बरदस्त रेंज होगी जहाँ पर हम बुल बन के बैठेंगे तो हमको बहुत अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मिलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ तक तो मार्केट अभी आया ही नहीं है, तो हम क्या करें? देखिए दोस्तों, हम तो कुछ नहीं कर सकते। यहाँ पर अगर मार्केट आता है, मेरा देखो स्टांस जो है वो अभी भी क्लियर है, साफ साफ है, सेम सेम है। गलती से मैंने पिछले हफ्ते कहा था गलती से ही मार्केट यहाँ आ जाए, तो मुझे पता था कि यहाँ तक मार्केट नहीं आएगा, इसलिए मैंने गलती से वर्ड यूज़ किया था। इस बार भी मैं यही कह रहा हूँ कि गलती से इस हफ्ते, मतलब अपकमिंग जो हफ्ता है उसके अंदर भी मैं यही कह रहा हूँ, गलती से, गलती से मतलब यहाँ तक मुझे नहीं लगता कि मार्केट आ पाएगा, ठीक है। तो गलती से अगर मार्केट यहाँ तक आ जाए तो आपको केवल और केवल बुलिश ट्रेड्स की ही सोचनी है, ठीक है। ख्याल रखना इस चीज़ को। और ये बहुत अच्छा एरिया हो जाएगा। दो सौ ढाई सौ पॉइंट की जो रेंज बनाई है मैंने, इक्कीस हज़ार से लेके इक्कीस हज़ार दो सौ से लेके इक्कीस, मतलब इक्कीस दो सौ तक की पॉइंट जो रेंज है, यहाँ गलती से मार्केट आए तो आपको बुलिश ही होना है, ठीक है। पहली चीज़ एक तो ये माइंड में रखना आपको, ठीक है, क्योंकि ये देखिए दोस्तों आपको साफ-साफ समझाया था कि ये एक रेंज हो गई है, एक ये रेंज अपर पार्ट रेंज की और ये हो गया लोअर पार्ट रेंज की। पहली बार, सेकंड टाइम, थर्ड टाइम, ठीक है, पहली बार, सेकंड टाइम और ये हो गया है थर्ड टाइम, ठीक है। ख्याल रखना इस चीज़ को। मैं दोबारा से समझा देता हूँ आपको, ये लाइन हटा देता हूँ मैं अब फिलहाल समझाने के लिए। अब समझना ध्यान से जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। देखो यहाँ पर ये ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद रीटेस्ट किया पहली बार, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर रीटेस्ट किया सेकंड टाइम, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर नीचे आया, ठीक है। तो यहाँ नीचे के लेवल पे कितनी बार आ चुका है, दो बार आ चुका है। लेकिन ये अपर रेंज जो है वो ये है, कितनी बार आई है भाई, एक बार, दो बार, फिर यहाँ से मार्केट ने कोशिश की तीसरी बार। तो अब सिंपल है, यहाँ पर तीन बार कौन सा लेवल को वी, मतलब जिस लेवल को ध्यान से समझना, जिस लेवल को बार बार टेस्ट किया जाता है वो वीक हो जाता है। क्या हो जाता है, वीक हो जाता है, कमज़ोर पड़ जाता है वो लेवल। अब एक लेवल तो ये है इक्कीस हज़ार के आसपास का और एक लेवल ये है दो बाईस हज़ार एक सौ के आसपास का। अब आप खुद मुझे बताओ कि कौन सा लेवल जो है वो बार बार टेस्ट हो चुका है, कौन सा लेवल वीक हो चुका है। सिंपल सी बात है ना भाई, ये एक बार टेस्ट हुआ है, दो बार टेस्ट हुआ है, और ये एक बार, दो बार, तीन बार। तो भाई सिंपल सी बात है यहाँ पर कि तीन बार ये टेस्ट हो चुका है, तो वीक कौन सा लेवल है, टूटने के जो चांसेस है वो किसके हैं, सिंपल है, कौन सा है? ये है। अपर लेवल के चांसेस ज़्यादा हैं टूटने के। देखिए इस वक्त ना बहुत ज़्यादा मंदी का माहौल छाया हुआ है, कहाँ पर? हर जगह पर। कहाँ पर? हर जगह पर। चाहे आप यूट्यूब उठा के देख लो, चाहे आप कहीं पे भी कुछ भी उठा के देख लो, ठीक है। बट अभी तक यहाँ पर कोई भी ऐसी समस्या तो नहीं नज़र आ रही है चार्ट में कि भाई ये नीचे की तरफ जाएगा, और जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आपको इंडिकेशन पहले से पहले मिलना शुरू हो जाएगा। कैसे मिलेगा? मैं आपके साथ हूँ, तो डरने की जरूरत नहीं है। अगर मार्केट नीचे जाएगा तो हमारा क्या होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो जब तक चार्ट सही है कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए फिर भी, फिर भी यहाँ पर क्योंकि ये एक बार, दो बार, तीन बार टेस्ट हो चुका है, तो मैं अभी भी यही कह रहा हूँ, इसलिए मैं कह रहा हूँ यहाँ पर जब मार्केट आएगा ना तो ये बहुत ज़्यादा रिस्क, रिस्क फ्री एरिया हो जाएगा लॉन्ग करने के लिए, ठीक है। अब एक एक चीज़ और याद रखना, यहाँ तक मार्केट आएगा क्या? I don't think क्या आएगा, मैं नहीं समझता कि यहाँ तक आएगा। अब देखो यहाँ पे ये दुनिया को पता है कि ये रेंज बन चुकी है, ध्यान से समझना, एक और साइकोलॉजिकल लेवल समझना, ये दुनिया को पता है ये इक्कीस हज़ार के आसपास जो है रेंज बन चुकी है, ठीक है। और ये जो शॉर्ट वाले बंदे बैठे हैं ना यहाँ पे, यहाँ शॉर्ट करके जो बैठे हैं, वो उनका टारगेट क्या है? वो यही है इक्कीस हज़ार तक का। और इक्कीस हज़ार पे जो बंदे हैं ना वो लॉन्ग करने के लिए भी बैठे हैं, समझना ध्यान से साइकोलॉजिकल। तो यहाँ पर मार्केट को क्या सम, मार्केट को इन शॉर्ट वाले बंदे कब तक नहीं छोड़ेंगे, जब तक इनका टारगेट यहाँ नहीं आएगा इक्कीस हज़ार तक, ठीक है। और इनको ट्रैप होना है तो कैसे, एक बार तो बच गए ये ट्रैप होने से, यहाँ पे तो एक बार तो ये बच गए ट्रैप होने से, ठीक है, आज तो उन्होंने बचा लिया। लेकिन याद रखना यहाँ कहीं अगर बुलिश कैंडल दिखे वन डे के ऊपर, ठीक है, चार सौ से लेके पाँच सौ के लेवल के बीच में कहीं पर भी बुलिश कैंडल दिखे, लॉन्ग करो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लॉन्ग करो, रिस्क फ्री है। और ये एक बार, दो बार और तीन बार ये हो चुका है ना, इस बार जब जाएगा ना तो ये इसको तोड़ देगा, ध्यान से समझना प्रॉपर तरीके से। और टारगेट जो बन जाएगा वो बाईस हज़ार पाँच सौ का बन जाएगा, ठीक है। ख्याल रखना इस चीज़ का। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूँ, साइकोलॉजी समझो मार्केट की। ये जो शॉर्ट वाले हैं, ये शॉर्ट वाले सोचेंगे एक कैंडल से क्या होता है, ठीक है, एक कैंडल बुलिश बन गई तो क्या हो गया, अभी तो हमारा टारगेट ये है, तो ये शॉर्ट काटेंगे नहीं। अगर मार्केट बीच में से कहीं से उठेगा ना तो ये लोग शॉर्ट काटेंगे नहीं। यहाँ पर जो शॉर्ट हैं बंदे को काटेंगे नहीं शॉर्ट, क्योंकि इनका टारगेट तो ये है इक्कीस हज़ार, है ना। तो इनका टारगेट क्या है इक्कीस हज़ार, और बीच में से कहीं से मार्केट उठेगा तो ये शॉर्ट काटेंगे नहीं काटेंगे, ठीक है। तो ये नहीं काटेंगे शॉर्ट, और जब ये काटेंगे नहीं शॉर्ट तो क्या करेगा मार्केट, इनको फंसाएगा, इनको ट्रैप करेगा। क्लियर हो गया ना बात। और दूसरा फायदा क्या है कि ये तो शॉर्ट नहीं काटेंगे, बीच में से मार्केट घूमेगा तो। दूसरी चीज़, जो यहाँ पे लॉन्ग करने के लिए बैठा है, कहाँ पे, इक्कीस हज़ार के लेवल के ऊपर, वो ये सोचेगा थोड़ा और मार्केट गिर जाए तो वो लॉन्ग भी नहीं कर पाएगा। समझ गए, समझ गए पूरा का पूरा अगले हफ्ते का क्लियर वर्डों में समझ गए। लॉन्ग करने वाला लॉन्ग नहीं कर पाएगा और शॉर्ट करने, जो शॉर्ट करके बैठा है वो शॉर्ट काटेगा नहीं, और बीच में जो बंदा स्मार्ट होगा वो लॉन्ग करेगा ना, तो क्या होगा, रिस्क टू रिवॉर्ड सबसे बेहतरीन उसका होगा जो बीच में बैठ के रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से उसका फेवरेबल होगा लॉन्ग करने का। समझ गए, क्लियर हो गया बात? तो मैं अभी आपको ये समझा रहा हूँ कि इक्कीस चार सौ से लेके अगर गलती से भी इक्कीस पाँच सौ के बीच में मुझे मार्केट मिलेगा तो मैं ऊपर की तरफ की पोजीशंस ही बनाऊंगा, ठीक है। और ये जो शॉर्ट वाले बंदे हैं, I think they can be trap this time because three times ऊपर के लेवल्स टेस्ट हो चुके हैं, इस बार नहीं छोड़ेगा, ठीक है। समझ रहे हो, समझ रहे हो नहीं समझ रहे? So be prepared in your mind set, इसलिए मैंने आज वीडियो डाल दी है, ठीक है। लोअर लेवल्स पे आएगा मार्केट, I don't think, मैं बता चुका हूँ, इसलिए मुझे लगता है लोअर लेवल से मार्केट नहीं आएगा। इन लेवल्स पहले लो, लो ये बना, फिर इसके ऊपर लो बना, अब कहीं ना कहीं इसके ऊपर ही बनेगा लो, ठीक है। तो ख्याल रखना इस चीज़ का, मार्केट नीचे आ रहा है, इसका बेनिफिट उठाओ और माइंड सेट जो है वो क्लियर रखो। और माइंड देखो यहाँ पे ये लो बना, कहाँ बना, बीस आठ सौ पे। अगला लो कहाँ बना, ये देखो बीस नौ सौ पे, तो आठ सौ तक आया ही नहीं। अगले बाइंग कहाँ से आ गई, यहीं से आ गई इक्कीस तीन, इक्कीस हज़ार एक सौ से। अगली बाइंग जो है वो इक्कीस तीन सौ से ही आ जाएगी या चार सौ से आ जाएगी, तो शॉक्ड मत होना, ठीक है। तो ख्याल रखना इस चीज़ को, मतलब आपका माइंड सेट प्रिपेयर रहना चाहिए मुझे मार्केट में करना क्या है, तभी आपको बेनिफिट मिलेगा, otherwise you can not get benefit. कितना भी आप, आपको मतलब प्लान होना चाहिए आपका कि आपको करना क्या है, ठीक है। तो मेरे को nifty में जो करना है मैंने आपको समझा दिया, और जो मैंने आपको लिस्ट शेयर की है आज के दिन, I will add these stocks, I will add these stocks, जो मेरा एरिया है रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से मैं इन शेयर्स को ऐड करूंगा। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया? इसलिए ये वीडियो आपको देखनी ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है, समझ गए। तो ये चीज़ क्लियर हो गई, nifty बिल्कुल क्लियर हो गया कैसा मार्केट चल सकता है अगले हफ्ते में। तो मार्केट फंसाएगा कहीं ना कहीं, बीच में से घूमेगा, याद रखना। मार्केट इसको पूरा टेस्ट करने नीचे नहीं आएगा। इक्कीस हज़ार आ गया तो फिर बल्ले ही बल्ले, फिर तो बहुत ही ज़बरदस्त है, फिर तो हमारी मौज आ रहेगी। लेकिन कहीं ना कहीं बीच में से मार्केट घूमेगा, ना तो लॉन्ग करने वाले लॉन्ग कर पाएंगे, ना शॉर्ट करने वाले, ना शॉर्ट करने वाले शॉर्ट काट पाएंगे, एंड मार्केट जो है वो दोनों को फंसाएगा। लॉन्ग वाले लॉन्ग नहीं कर पाएंगे, शॉर्ट करने वाले शॉर्ट काट नहीं पाएंगे, फिर बस फ़ायदा किसका है? बिना लॉन्ग करे अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो फ़ायदा किसका है? स्मार्ट बंदे का फ़ायदा है ना, जो स्मार्ट लोग हैं उसका ही फ़ायदा होगा ना, समझ गए। तो यही है मार्केट का नियति। अभी तो फ़िलहाल अभी कोई डरने की बात नहीं है। Banknifty का मैं समझा देता हूँ आपको, Banknifty जो है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है। देखो Banknifty जो है ना वो थोड़ा सा वीक है, Banknifty ने कोशिश तो करी यहाँ पे, ये देखो Banknifty में हमारा वो लेवल बिल्कुल टेस्ट हो गया जो हमने पिछले वीक बात की थी कि हमारा मार्केट अगर इस लेवल दो टू हंड्रेड के आसपास आ गया ना गलती से भी, तो ये हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो अच्छा हो जाएगा। और कल वो दिन है जहाँ पे आज के लेवल के आसपास आ सकता है, ठीक है। मार्केट में अब इस लो के नीचे, ध्यान से समझना, मार्केट अगर इस लो के नीचे मिल गया ना तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा Banknifty में, ठीक है। इसके ऊपर से घूमा उतना अच्छा नहीं, लेकिन इसके नीचे कहीं ना कहीं बना के और फिर तो ऊपर की तरफ तोड़े तो आपको यहाँ से और यहाँ तक के आपको अच्छे खासे, मतलब कहते हैं ना कि तो चवालीस हज़ार पाँच सौ से छियालीस हज़ार पाँच सौ तकरीबन दो हज़ार पॉइंट तो आपको ईजी मिलेंगे, ईजी जिसे कहते हैं ना ईजी। और ये फास्ट होंगे, ये भी याद रखना, याद रखना, ये होंगे फास्ट, ठीक है। टू हंड्रेड डेज के मूविंग एवरेज के आसपास देखो शॉर्ट नहीं करते, इसलिए मैं यहाँ मना कर रहा हूँ। रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो है वो यहाँ पर केवल और केवल लॉन्ग साइड का ही है। तो अगले हफ्ते Banknifty will be give the more, Banknifty will give the more weight, more fast move, ठीक है, मोर फास्ट मूव, समझ गए। तो ये है जो माइंडसेट है मेरा अगले हफ्ते के लिए, क्लियर कर चुका हूँ, ठीक है। nifty, Banknifty, स्टॉक्स हर चीज़ बता चुका हूँ और यही मेरा माइंडसेट है। और देखिए साफ सीधी बात है दोस्तों, पहले इलेक्शन जो है वो होना है अभी, अभी जो, जो थी ये बजट रैली थी जो हमने एंजॉय करी पीछे, ठीक है। ये क्या था, ये बजट की एंटिसिपेशन में जो रैली थी वो थी। अभी यहाँ पर जो रैली चालू होगी ना, वो चालू होगी आपकी इलेक्शन रैली, ठीक है। तो बी स्मार्ट, अभी यहाँ पे कुछ हुआ नहीं है, कुछ भी गड़बड़ नहीं हुई है, ठीक है। तो इसको समझो इस बात को और थोड़ा सा डिप में रिस्क लिया करो, किस चीज़ का, लॉन्ग करने का। डिप में जब, जब मार्केट ऊपर होता है तो हम सोचते हैं अरे यार नीचे आएगी तो हम लॉन्ग करेंगे। अब नीचे जब आ जाती है मार्केट तो हम लॉन्ग करते ही नहीं है, हम कहते हैं अरे अब तो और गिरेगा मार्केट। तो ये कोई मार्केट में समझदारी नहीं है। आपका जब मार्केट नीचे आपको मिल रहा है तो रिस्क आपका लॉन्ग साइड करने का ही ज़्यादा है, ठीक है। So I hope message is clear to everyone, to every member. I think everything is clear to all of you. Risk जो है वो नीचे की तरफ ज़्यादा बनेगा अगर आप शॉर्ट करके चलोगे तो, लॉन्ग करके चलोगे तो I think risk will be minimum, ठीक है। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से लॉन्ग पोजीशंस बननी ज़्यादा अच्छी रहेंगी अगर आप बनाएंगे तो सपोर्ट के आसपास। लेवल्स मैं आपको बता चुका हूँ, लेवल्स जो हैं वो याद रखना, ठीक है। Thank you, thank you so much watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीक। Thank you.